हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस, सारा स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाया जाता है। और ना ही यहाँ पर ऐसा नहीं है कि दो वीडियोस आपको दिखा दिए जाएँ और उसके बाद में आपसे कोई भी चार्ज लिया जाए। यहाँ आपको सब्सक्राइब करना है बिल्कुल फ्री में कीजिए, वेबसाइट में जाके रजिस्टर करना है वो भी बिल्कुल फ्री कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं पढ़ना। आज कक्षा नौवीं Sanskrit में हम पढ़ाने वाले हैं भ्रांतो बालः, जो हमारा षष्ठा पाठ है उसका One Shot Revision. ठीक है, ऐसे हमने पूरा पाठ पढ़ा दिया है, आपके अच्छे अलग-अलग वीडियोस हैं, लेकिन हमने सोचा कि एक One Shot Revision video बना देते हैं जिसमें कि आपको एक बार में सारा अपना चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, और जैसा कि, अ, सीबीएसई आप लोगों को परीक्षा में पूछते हैं, आज हम उस तरीके से आपको One Shot Revision करवाने वाले हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि प्रश्न पत्र में आता किस प्रकार से है कि गद्यांश दे दिया जाता है, उससे जुड़े हुए प्रश्न उत्तर आपके आ जाते हैं। तो हमें गद्यांश को पढ़ना है। यहाँ पे आज हमने कोई आपके लिए यहाँ पर ना ही शब्दार्थ लिखे हैं ना ही अनुवाद लिखे हैं। आज हम आपको बोलेंगे और आपको धीरे-धीरे समझने की कोशिश करना है कि गद्यांश को हमें पढ़ के समझना कैसे है और उससे जुड़े हुए प्रश्न अगर आ जाए तो उन्हें हल कैसे करना है। ठीक है, सरल होता है, कोई कठिन नहीं होता है, क्योंकि भाई जो हमारे प्रश्न उत्तर आते हैं इसी गद्यांश में से ही आएँगे आपके लिखने के लिए। हर एक परीक्षा में जब भी कोई भी किसी भी, अ, समय की परीक्षा है, सीबीएसई ने पैटर्न यही बना दिया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। भ्रांतो बालः यानी भ्रमित एक बालक है जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो पठित अवबोधन के तरह से आपके प्रश्न पत्र में आता है, तो कैसे प्रश्न बना के पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखितम पर पाठांशम पठित्वा, नि-, निम्नलिखित पाठ के अंश को पढ़कर, पाठांशम भी हो सकता है, गद्यांशम भी हो सकता है कि गद्यांश को पढ़कर, पाठ के अंश को पढ़कर, तदा आधारितानाम प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, के उसके आधार पर जो प्रश्न हैं उनके उत्तर को लिखिए। तो आपको इस पाठ के अंश को या गद्य के अंश को पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। लिखा है भ्रांतः यानी घूमता हुआ, भ्रांतः, भ्रांतः यानी घूमता हुआ, कश्चन बालक कोई लड़का, बालः यानी लड़का। ठीक है, कश्चन इसकी विशेषता, भ्रांतः और कश्चन ये दोनों ही शब्द इसके विशेषणवाची शब्द बन रहे हैं। बालः में प्रथमा विभक्ति है तो यहाँ पर भ्रांतः और कश्चन दोनों ही शब्दों में प्रथमा विभक्ति लगी हुई है। हम ये क्यों चीजें देखना है हमें, क्योंकि इन्हीं से जुड़े हुए प्रश्नोत्तर हमारे बनते हैं। भ्र-, भ्रांतः कश्चन बालः यानी घूमता हुआ कोई बालक, पाठशाला गमन वेलायाम। पाठशाला, पाठशाला किसको कहते हैं? आपका विद्यालय, स्कूल। गमन यानी जाने की, वेला यानी समय, और याम जो लगा है वो मैं पर का अर्थ बता रहा है। वेला यानी बड़े आ की मात्रा है ना, आकारांत शब्द में या का, याम कहाँ लगाया जाता है? सप्तमी विभक्ति में, जो मैं और पर का अर्थ बताता है। ठीक है, विभक्तियां हमें शब्द रूप याद है, विभक्तियां हम समझ रहे हैं तो हमें अर्थ भी स्पष्ट सही सही लगाने में आसानी हो जाएगी।
कह रहे हैं भ्रांतः कश्चन बाला, घूमता हुआ कोई बालक पाठशाला गमन वेलायाम, पाठशाला जाने की के समय पर या समय में, ठीक है, क्रीडितुम अगच्छत, खेलने के लिए। अब तुम जो लगा हुआ है तुमन प्रत्यय से आया है जो के लिए का अर्थ बता रहा है। क्रीड यानी खेलना, और तुमन लग गया के लिए का अर्थ बता रहा है, कह रहा है खेलने के लिए। पाठशाला जाने के समय पर खेलने के लिए अगच्छत यानी निकला या गया, ठीक है। क्या क्या किया उसने? पाठशाला यानी स्कूल जाने का समय है, विद्यालय जाने के समय पर कहाँ गया? खेलने के लिए निकला, खेलने के लिए गया। किंतु लेकिन अब अब ये बताइए, विद्यालय जाने का समय है, उस समय पे खेलने के लिए निकला तो क्या होगा, कोई उसको मिलेगा तो, तो आगे देखा, किंतु लेकिन तेन सह उसके साथ, तेन सह उसके साथ केली भी ही यानी खेलने के द्वारा कालम छेप्तुम काल को यानी समय को छेप्तुम यानी बिताने के लिए तदा को अपि ना कोई भी नहीं व्यसयेषु यानी उनके मित्रों में। अब यहाँ पे भी देखिए वयस्य का अर्थ क्या हुआ? मित्र, और एशु लगा दिया यानी मित्रों में, ठीक है। यहाँ पे भी मित्रों में कह का लिखा है, लेकिन किंतु तेन सह लेकिन उसके साथ में केली भी ही यानी खेलने के द्वारा, खेलकूद करने के द्वारा कालम छिप्तुम समय बिताने के लिए, छिप्तुम तुमन फिर से प्रत्यय आ गया, समय बिताने के लिए तदा वहां पर को अपि कोई भी नहीं, को अपि कह अपि कह से बना कोई, अपि यानी भी, कोई भी नहीं, कोई भी नहीं व्यशेषु कहते हैं वैश्येषु यानी उसके मित्रों में उपलब्धमानः आसीत यानी उपलब्ध नहीं था। कोई भी उसके मित्रों में कोई भी खेलने के लिए, खेलने के द्वारा समय बिताने के लिए वहां पर उपलब्ध नहीं, उपलब्धमान नहीं था। ठीक है, हम देखिए यहाँ पर क्या शब्द यहाँ वहां लिखे हुए हैं, हम इसको सही अर्थ से स्पष्ट करके कैसे बनाएंगे। किंतु उसके पास, किंतु उसके साथ खेलने के द्वारा समय बिताने के लिए उसके मित्रों में कोई भी वहां उपलब्धमान नहीं था। ठीक है, कोई भी उस समय पर उपलब्ध नहीं था। यतः ते, यतः ते सर्वे अपि, क्योंकि यतः का अर्थ क्या हुआ? क्योंकि, ते यानी वे, क्योंकि वे सर्वे अपि, सर्वे वे सभी ही, वे सब ही पूर्व दिन पाठान, पूर्व दिन यानी पहले दिन के पाठान पाठों को, को का अर्थ हमने क्यों लगाया? क्योंकि बालक के अगर आपने रूप देखे होंगे तो बालक शब्द के अगर द्वितीय विभक्ति का रूप देखें तो क्या बनता है द्वितीय विभक्ति में? बालकम बालकौ बालकान। द्वितीय विभक्ति को का अर्थ लेके चलती है। बालकम यानी एक बालक को, बालकौ यानी दो बालकों को, और बालकान यानी बहुत सारे बालकों को। तो यहाँ पे पाठान हो गया यानी पाठों को। पूर्व दिन पाठान, पहले के दिन के पूर्व दिन में पढ़े हुए पाठों को स्मृत्वा, त्वा लग गया कर या करके का अर्थ निकालेंगे। याद करके विद्यालय गमनाय, विद्यालय जाने के लिए आए लगा है, चतुर्थी विभक्ति का के लिए का अर्थ निकल आएगा। क्योंकि वे सभी ही, वे सब ही, वे सब भी पूर्व दिन पाठान, पहले के दिन के पाठ को याद करके विद्यालय गमनाय, विद्यालय जाने के लिए त्वरमाणा अभवन, त्वरित हो रहे थे, तैयार हो रहे थे, याद करके विद्यालय जाने के लिए तैयार हो रहे थे। तंद्रालुहु, अब वो तंद्रा, वो क्यों भाई आलसी था, पढ़ने लिखने के लिए आलस दिखाने वाला बच्चा था, तो उसके लिए शब्द आया तंद्रालु, तंद्रालुहु बालः। तंद्रालु यानी वो आलसी बालक, पढ़ने में आलसी बालक, लज्जया, लज्जा के द्वारा। अब लज्जा यानी क्या होती है? शर्म, कहते हैं ना शर्म आ रही। बच्चे पाठ, पूर्व दिन का पाठ याद कर रहे हैं कि हम याद करके हम विद्यालय जाएं, और वो खेलने के लिए निकला, तो क्या कह रहे हैं लज्जा। अब ये लज्जया जो शब्द बना है उसमें कौन सी विभक्ति लगी है, क्या अर्थ निकल रहा है, ध्यान कीजिए। आकारांत शब्द है, आकारांत शब्द का बढ़िया की मात्रा गायब होके या कहाँ लगाया जाता है, तृतीया विभक्ति में। जैसे लता बन जाता है लतया, अर्थ निकलता है लता से या लता के द्वारा, तृतीया विभक्ति का, है ना। तो यहाँ पे भी हो गया लज्जया यानी लज्जा के द्वारा या लज्जा से, शर्म से। तंद्रालु बालः, वह आलसी बालक, लज्जा से, तेषाम, तेषाम यानी उनके, दृष्टि पथम परिहरण, कहते हैं दृष्टिपथ, लज्जा से यानी शर्म से नजर को बचाते हुए, दृष्टिपथ यानी रास्ते, अब कौन सी रास्ते से जा रहा है, रास्ते में जाते हुए अपनी नजर को छुपाते हुए, दृष्टि यानी आंखों को बचाते हुए, शर्म आ रही है क्योंकि वो तो हो रहा है विद्यालय के तैयार, लेकिन वो कैसा हो रहा है, वो खेलने के लिए तैयार है। तो दृष्टि पथम अपि, अपने दृष्टि पथ को भी परिहरण छुपाता हुआ, एकाकी अकेला, किमपि किसी, किसी उद्यानम प्राविशत, किसी उद्यान में प्रवेश कर जाता है, जो अपनी नजरों को बचाता हुआ किसी उद्यान में प्रवेश कर जाता है, क्योंकि वो आलसी बालक, बाकी सभी लोग विद्यालय के लिए तैयार हो रहा है, तो कह रहे उनसे अपनी दृष्टि पथ को परिहरण छुपाता हुआ, बचाता हुआ कहाँ पहुंच जाता है, किमपि उद्याने प्रवेश, किसी उद्यान में प्रवेश कर जाता है। ठीक है। सह अचिंत्यत, वह सोचता है, वह क्या सोचता था, उसने सोचा, विरमंतु एते वराका पुस्तक दासः, विरमंतु यानी छोड़ो, एते इन, वराक बेचारे पुस्तक दासों को, ये पुस्तक के दास हैं जो बेचारे, वराकः यानी बेचारे, ये जब बेचारे पुस्तक दासों को वरंतु यानी छोड़ देता हूँ, विरमंतु छोड़ देता हूँ, एते इन सभी बेचारे पुस्तक दासों को मैं छोड़ देता हूँ, ये तो किताब के दास गुलाम बने हुए हैं, दास बने हुए हैं, विरमंतु इनको छोड़ देता हूँ। अहम तु मैं तो आत्मनम अपने आप, आत्मनम यानी अपने आप, विनोदिष्यामि मैं तो अपने आप ही मनोरंजन कर लूंगा, मैं तो अपने आप ही विनोद कर लूंगा, खेल लूंगा, कूद लूंगा, ऐसा उसने सोचा। संप्रति अब विद्यालयम गत्वा, अब और क्या सोच रहा है, कह रहा है अब विद्यालयम गत्वा, विद्यालय को जाकर, विद्यालय में द्वितीय विभक्ति को का अर्थ निकाल लिया, गम धातु में त्वा प्रत्यय लगा, गत्वा बना, अर्थ निकला जा करके, गम का अर्थ क्या हुआ जाना, और करया करके का अर्थ निकला, क्या अर्थ निकला गत्वा यानी जा करके। संप्रति यानी अब विद्यालय गत्वा, अब विद्यालय जा करके, भूयः फिर से, भूयः का अर्थ क्या होता है पुनः यानी बार बार या फिर से, फिर से क्रुद्धस्य, क्रुद्धस्य उपाध्यायस्य, क्रोधित जो उपाध्याय का मुखम दृष्टुम नए इच्छामि, फिर से जाकर के क्रोधित, क्रोधित का, अब क्रोधित का हम का फिर से बोले या उपाध्याय का, यानी उपाध्याय यानी शिक्षक का, हमारे अध्यापक का, क्रोधित उपाध्याय का। अब उपाध्याय शब्द में हमें काकी के का अर्थ लगाना था तो क्रुद्ध शब्द उसकी विशेषण था, इसलिए उसमें षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। ठीक है, अर्थ क्या निकलेगा, अब विद्यालय जाकर फिर से क्रोधित उपाध्याय का मुखम दृष्ट मुख देखने के लिए नैव इच्छामि, नहीं, नहीं मेरी इच्छा है, नहीं नैव इच्छामि बिल्कुल मेरी न, नैव शब्द किससे मिल करता है, न और एव से, न से न का अर्थ बनता है, एव से ही बनता है, दोनों को मिला दो तो नहीं बन जाता है। नैव इच्छामि नहीं मेरी इच्छा है। एते ये निष्कुटवासिनः प्राणिनः, ये घोंसलों में रहने वाले, ये उद्यान में रहने वाले प्राणियों, प्राणी ही मम वयस्याः सन्तु एव, क्या बन जाएंगे, मेरे मित्र बन जाएंगे इति, ऐसा मेरे मित्र हैं। ये निष्कुटवासी जो है, ये घोंसलों में रहने वाले ये जो पशु पक्षी हैं, ये ही मेरे, मेरे कौन बन जाएंगे, वयस्याः सन्तु, ये ही मेरे मित्र हैं इति, ऐसा उसने सोच लिया। ठीक है, तो अब ये आपको पूरा समझ में आ गया। अब इसके बाद चलते हैं, अब देखेंगे इससे जुड़े हुए प्रश्न उत्तर। जैसे लिखा हुआ है बालकः कीदृशः आसीत्, बालक किस प्रकार का था, कीदृशः था, कीदृश शब्द आज समझ लीजिए कि यहाँ पे विशेषण शब्द हमें ढूंढना है।
ठीक है, क्या ढूंढना है? विशेषण ढूंढना है। अब बालक की विशेषता सबसे पहले किसने बताई थी? भ्रांतः और कश्चन ने। अब कोई तो एक इतना बड़ा विशेषण नहीं है, क्योंकि एक पद में देना है तो हमें एक ही पद ढूंढना है। तो भाई विशेषण अगर दो हो तो दो में से जो सबसे सही हो, सार्थक हो, उसको हमें उत्तर में लिखना है। ठीक है, एक पद में लिखना है ना, तो हम क्या लिखेंगे? भ्रांतः। कीदृशः, तो आप कहेंगे भ्रांतः, क्योंकि ये इसकी विशेषता बन रही थी, है ना। क्या कहेंगे? भ्रांतः बालः। कश्चन यानी कोई, कोई तो बता दिया कि कोई एक बालक था, ठीक है ना, लेकिन भ्रांतः और उसकी बता दी कि भ्रमित होता हुआ, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये उत्तर बन जाता है। बस एक चीज और याद रखनी है जो कि हम यहाँ पे बताना चाह रहे थे कि जैसे कीदृशः शब्द में हमारे पास विसर्ग है तो यहाँ पर भी हमें विसर्ग लगाना है, यानी भटकता हुआ। भ्रांतः का अर्थ क्या हुआ? भटकता हुआ, ठीक है ना। कैसा बालक था कि कोई भटकता हुआ बालक था। अब अच्छा, और एक पाठ का नाम भी हम थोड़ा सा बताएं, जैसे ये लिखा ना भ्रांतो बालः, तो बच्चों को थोड़ा सा ऐसा लगता है कि ये जो ओ की मात्रा है कहाँ से आई है, भ्रांतो बालः, जबकि अगर देखा जाए तो उसका मूल शब्द क्या है? भ्रांतः और बालः, ठीक है। ये जो भ्रांतः शब्द है ये बालक की विशेषता बता रहा है। यहाँ पर भी ये भी हमारा क्या विशेषण ही था कि भटकता हुआ बालक। अब वो कैसा भ्रमित भी था, है ना, था कि नहीं, कि मस्तिष्क उसका कैसा था, अभी वो पढ़ाई लिखाई में उसका ध्यान नहीं था, तो भ्रांतः बालक लिखा था। अब यहाँ पे ये जो ओ की मात्रा कहाँ से आई? विसर्ग की उत्व संधि से आई थी। ये जो पाठ का नाम बना ना, ओ की मात्रा कहाँ से आई है? ये उत्व संधि से आई है, जिसमें कि जिसमें कि क्या कहा जाता है कि विसर्ग के बाद अगर तीन चार पांच हो, अब कौन से तीन चार पांच हो? व्यंजन वर्ग के। व्यंजन वर्ग कौन से होते हैं? पांच वर्ग होते हैं, कचट तप होते हैं। उन उन कचट तप के यानी उन पांच वर्गों के तीसरा चौथा पांचवा अक्षर आ जाए, क ख ग घ, तो कहते हैं क और ख को छोड़ो तो ग घ न, च और छ को जोड़ो तो ज झ य, टा और ठा को छोड़ो तो ड ढ य ण, ता को ता और था को छोड़ो तो द ध न, और अगर पा और फा को छोड़ दिया जाए तो बा भा म, अगर ये आ जाए, या फिर य र ल व ह ये लिखे हुए हों तो हमारा विसर्ग ओ की मात्रा में परिवर्तित हो जाता है। होता तो उ की मात्रा में परिवर्तित है। अगर इसका सही नियम बताया जाए तो ये क्या होता है? उ में परिवर्तित होता है। विसर्ग उ में जब परिवर्तित होता है, लेकिन ये जो आगे वाला आ है, इन दोनों के मेल से ये ओ अपने गुण में परिवर्तित हो जाता है, इसीलिए हमें विसर्ग के स्थान पे ओ की मात्रा दिखाई देती है। समझ जाना, कभी भी जब भी कहीं किसी भी शब्द में सिंपल बस ओ की मात्रा लगी हो उसका मूल शब्द हो तो, तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन अगर आपको ऐसा दिखे कि ओ की मात्रा जैसे भ्रांत शब्द दिख रहा है, यानी घूमता हुआ भटकता हुआ, उसमें हमारे पास क्या लगी है, ओ की मात्रा लगी है। अच्छा, ओ की मात्रा के बाद विसर्ग हो तो समझना कि ये षष्ठी के सप्तमी की विभक्ति हो सकती है, क्योंकि षष्ठी सप्तमी विभक्ति का जब द्विवचन बनता है तब उसमें यो यो ओ की मात्रा और विसर्ग आ जाता है। लेकिन अकेली ओ की मात्रा है तो समझना कि इसको हटा के हम इसको विसर्ग कर दें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका ये इसका क्या बनना है, विशेषण या विशेष्य कुछ बन रहा है, तभी एक जैसी विभक्ति इसमें लगी हुई है। नहीं भी हो तो ये उत्व संधि के नियम से आया है, ठीक है। तो इसका मूल शब्द क्या है, भ्रांतः बालक, यानी भटकता हुआ बालक, भ्रमित बालक। और इसका हमारा क्या विशेषण बना भाई, कीदृशः शब्द दिख जाए समझ जाना कि किसी ना किसी विशेषण की बात हो रही है, तो हमें उस गद्यांश में से विशेषण को छांटना है, ठीक है। तो क्या विशेषण छांटोगे, कहेंगे बालकः आसीत, बालक था, कैसा था, तो कहेंगे बालक कैसा था, भ्रांतः बालः, भ्रमित बालक था। कैसा था, भ्रांतः बालः था। तो यहाँ पे कश्चन ना लेके हम कश्चन तो है कि कोई का अर्थ बता रहा है, ये भी विशेषण है, लेकिन भ्रांतः शब्द इसका ज्यादा सार्थक हमारा क्या बनेगा, उत्तर बन जाएगा। तो हम भ्रांतः शब्द इसका उत्तर लिख देंगे। अब लिखा है कस्मिन समय सा क्रीडितुम अगच्छत। ध्यान कीजिए, प्रश्न के उत्तर देना बड़ी बात नहीं होती है, केवल हमें ये देखना जरूरी होता है कि ये जो प्रश्न लिखा हुआ है उसमें जो प्रश्नवाचक शब्द हो उसकी विभक्ति क्या है। वही विभक्ति आप ढूंढ के पैराग्राफ में ढूंढेंगे, मिल जाएगी और आपका उत्तर बन जाएगा उस वाक्य से मिलता जुलता। अब देखिए लिखा है कस्मिन समय, तो कस्मिन शब्द को देखिए कि ये जो प्रश्नवाचक शब्द है इसमें विभक्ति कौन सी लगी है, कौन सी विभक्ति लगी है इसमें, कह किम का। अगर किम शब्द के शब्द रूपों को देखोगे तो पुल्लिंग वाले में सप्तमी विभक्ति में बनता है कस्मिन। कह कम, जब आप किम के शब्द रूपों को देखेंगे तो हम अभी एक वचन वाले बता रहे हैं, प्रथमा से लेकर सप्तमी तक, तो प्रथमा विभक्ति में बनता है कह, द्वितीय विभक्ति में बन जाता है कम, तृतीया में बन जाता है कीन, चतुर्थी में बन जाता है कस्मई, पंचमी में बन जाता है कस्मात, सप्तमी में बन जाता है कस्य, और सप्तमी में बनता है हमारा कस्मिन। ठीक है, तो कस्मिन शब्द कहाँ है, प्रथमा द्वितीया, अगर हम इसको प्रथमा द्वितीया को हम वन टू थ्री लिख दें, ये प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पंचमी षष्ठी और सप्तमी, सप्तमी विभक्ति का एक वचन। ये हम क्यों बता रहे हैं, ये पता होने से हमें उत्तर मिलना आसान हो जाता है कि अगर हमें पता है कि कस्मिन जो शब्द है उसमें सप्तमी विभक्ति एक वचन है तो निश्चित ही जो हमारा उत्तर होगा वो सप्तमी विभक्ति एक वचन युक्त ही हमें मिल जाएगा। तो यहाँ क्या लिखा है, कस्मिन समय, किस समय पर, सह क्रीडितुम अगच्छत, किस समय पर वो खेलने के लिए गया। तो हम पैराग्राफ में देखेंगे, यहाँ क्या लिखा है, कश्चन भ्रांतः बालक, कोई भटकता हुआ बालक, पाठशाला गमन वेला याम क्रीडितुम अगच्छत, खेलने के लिए गया। कब गया? अब क्या लिखा है? पाठशाला गमन वेला याम। जरा इस शब्द में विभक्ति देखिए कौन सी है, कौन सी विभक्ति है? इसमें सप्तमी विभक्ति है। कौन सी है? सप्तमी विभक्ति। सप्तमी विभक्ति मिल गई हमें उत्तर, तो हमारा उत्तर ढूंढना हमें आसान हो जाएगा। हम लिख देंगे पाठशाला, पाठशाला गमन वेला याम। या अगर आपको समय लिखना है तो आप लिखेंगे पाठशाला गमन समय। लेकिन अगर इतना अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप जैसा गद्यांश में लिखा है वैसा उत्तर लिख दीजिए, ठीक है। पाठशाला जाने के समय पर, पाठशाला जाने की वेला पर, दोनों का अर्थ तो एक ही है, बस समय अंतर इतना हो गया कि ये जो जो समय शब्द है वो अकारांत शब्द है, इसलिए इसमें अकारांत बालक जैसी सप्तमी लगी हुई है, और वेला शब्द आकारांत है तो इसमें स्त्रीलिंग वाली सप्तमी लगी, दोनों में सप्तमी ही है। देख लीजिए कस्मिन में सप्तमी पूछी है तो हमें उत्तर में सप्तमी ही मिल जाएगी, ठीक है। इस तरह से उत्तर बन जाएगा। आगे देखते लिखे कीदृशः बालका उद्यानम प्रवेश, कहते हैं किस प्रकार का बालक उद्यान में प्रवेश प्रवेश करता है, तो देखेंगे कीदृशः कह रहा है कि आपको जो आपको जो उत्तर मिलना है वो कैसा मिलना है, विशेषणवाची। तो कह रहे हैं किस प्रकार का प्राविशत लिखा है वो गलत अपना लेकर उसको ठीक कर लीजिएगा। जैसे किस प्रकार का जो बालक है वो उद्यान में प्रवेश करता है, तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, तंद्रालु, यहाँ पे हाँ देखिए तंद्रालु बालः लज्जायां तेषा दृष्टि पथम अपि अपरिहरण एकाकी किमपि उद्यानम प्रविशत। अकेला, तंद्रालु तो था ही, तंद्रालु था, कौन सा था? तंद्रालु था, आलसी था। बालक की दो विशेषताएं आ रही हैं यहाँ पे, तंद्रालु भी आ रही है और एकाकी। लेकिन उद्यान में प्रवेश कैसा होता है भाई? तंद्रालु शब्द कब आया कि वो अपनी लज्जा से अपनी दृष्टि को बचाता हुआ निकल रहा है और अकेला उद्यान में प्रवेश करता है, तो उद्यान के लिए कौन सी तब आई उसकी विशेषता? एकाकी आई। प्रथमा विभक्ति लगी हुई थी और एकाकी शब्द उसका क्या बना रहा था? विशेषण बन रहा था। तो ये हमारा इसका उत्तर बन जाएगा कि कीदृशः बालका उद्यानम प्रविशत प्रविवेश, तो यहाँ लिखा है एकाकी, ठीक है। आगे देख लेते हैं पूर्ण वाक्य के ऐसे हमारे क्या बन जाते हैं, एक पद वाले। अच्छा, एक पद वाले और भी हम आपको ढूंढना बताए देते हैं कि कैसे कैसे और भी हम किस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं। जैसे लिखा है यहाँ पर कि अब हम यहाँ पे किसी भी शब्द को अपन क्या करते हैं, गायब कर लेते हैं। किसी भी शब्द को गायब कर लेंगे उसके सम, उसके साथ में उसके उसके स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द लगा देंगे तो आपका क्या बन जाएगा, प्रश्न बन जाएगा। जैसे हम कह, लिख सकते हैं किंतु केन सह, केन सह केलिभि। अब यहाँ पे हमने एक प्रश्न बनाया कि केन सह केलिभि कालम क्षेप्तुम तदा कोपि न वयस्येषु उपलभ्यमान आसीत्। तो यहाँ पे तीन हमने हटा दिया और हमने प्रश्न बनाया कि केन सह, किसके साथ, किसके साथ खेलने के लिए समय, खेलने के द्वारा समय बिताने के लिए वहां पे कोई मित्र उपलब्ध नहीं था, किसके साथ। तो आप कहेंगे केन शब्द देखिएगा कि केन में क्या लगा हुआ है, तृतीया विभक्ति। क्या लगी है, तृतीया विभक्ति एक वचन। तो तृतीया विभक्ति एक वचन के स्थान पे हमारा कौन सा शब्द सही होगा, तेन होगा। अच्छा, एक थोड़ी सी अगर आपको समझ सही कर पा रहे हैं तो इसी को आप और अच्छे से लिख सकते हो, क्योंकि ये जो तेन सही शब्द है किसके लिए आया है, बालक के लिए, कि बालक के साथ में, है ना। तो वहां पर आप केन में कह रहा है कि तृतीया लगा दो, तो तीन के स्थान पे अगर आप बालक शब्द भी लिखना चाहते हो तो आप भी लिख सकते हो कि बालकेन सह, तो और अच्छा बन जाएगा और टीचर समझ जाएंगे कि आपको बिल्कुल आपने सही तरह से अर्थ पढ़ा है, इसीलिए आपने सही उत्तर लगा दिया। तीन तो हम जैसा करते ऐसा लिख सकते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, सही होगा, लेकिन अगर बालकेन लिख देते हैं तो और सही हो जाएगा कि बालकेन सह, बाल के साथ। ठीक है, इस तरह से आपके क्या होंगे, बिल्कुल सिंपल होता है, यहीं से हमें ढूंढना है, यहीं पे मिल जाते हैं। अच्छा, यहाँ से और भी देख लेते हैं, यहाँ पे या, ये लिखा हुआ है ना कि एते निक, एते, एते, अब यहाँ पे क्या लिखा है, निष्कुट वासिनः प्राणिनः, प्राणिनः एव मयं वयस्याः सन्तु मम काः सन्तु। अब यहाँ पे प्रश्न आपका किस प्रकार से बनाया जा सकता है, इस प्रकार से कि ये निष्कुट यानी कोटरों में रहने वाले जो प्राणी ही काह संतु, मेरे कौन है, तो यहाँ पे हम कहेंगे काह कह रहा है कि इसमें प्रथमा विभक्ति का बहुवचन वाला शब्द आना चाहिए। तो प्रथमा विभक्ति बहुवचन किसमें आई है, वयस्याह में आई है, तो हम यहाँ से उत्तर इसका छांट के लिख देंगे। एक पद में हमें सबसे, हमें एक पद वाले जो भी उत्तर हों उनको कैसे हमें ढूंढना है, विभक्तियां पहचान के ढूंढना है, क्योंकि वाक्य में तो फिर भी हम पूरा वाक्य उठा के लिख देते हैं, हमारा वाक्य का उत्तर बन जाता है। मेन जो चीज आती है वो आती है पद वाले उत्तर में देना। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने उत्तर ढूंढ सकते हैं और भी देख सकते हैं। तो एक और देखिए, यहीं पे हम आपको प्रश्न और बना के लिख सकते हैं। लिखा हुआ है, संप्रति विद्यालयं गत्वा भूयः कस्य मुखं द्रष्टुम नैव इच्छामि। यहाँ पे अगर लिख दिया गया, इसको हटा के लिख दिया गया संप्रति बालकः, या हो सकता है बालकः, अब यहाँ पे थोड़ा सा वो परिवर्तन करके प्रश्न बना सकते हैं कि बालक विद्यालयं गत्वा भूयः फिर से कस्य मुखम द्रष्टुम नैव इच्छामि, किसका मुख देखने का अक्षर नहीं था, तो आप कहेंगे क्रुद्धस्य उपाध्याय।
क्रोधित उपाध्याय का, क्योंकि कस्य कह रहा है कि हमारा जो उत्तर है वो षष्ठी विभक्ति का मिलना चाहिए, तो षष्ठी विभक्ति यहाँ पे मिल जाएगी। ये निश्चित बात है, ऐसा मत सोचिएगा कि हमें विभक्ति सही विभक्ति युक्त वाला हमें प्रश्न नहीं मिलेगा। विभक्ति ऐसी ही लगा के देते हैं कि जिसको आप समझ के आप उत्तर सही ढूंढ पाए, है ना। तो इस तरह से आप एक पद के उत्तर को ढूंढेंगे। अच्छा, वाक्य वाले देखिए, वाक्य वाले तो सरल होते हैं क्योंकि हमें अपने कहाँ से वाक्य में पूरा वाक्य वहीं से मिल ही जाता है। गद्यांश में से लिखा है, बालक केन सह किमर्थम यशेषु ना उपलभ्यमान आसीत। बालक के साथ में किस प्रकार का, किस लिए, किमर्थ यानी के लिए का भाव निकल रहा है, के लिए का अर्थ निकलता है जब भी अर्थ शब्द लगा हुआ होता है। बालक के साथ किस लिए, बोले किस लिए व्यशेषु यानी मित्रों में नहीं कोई उपलब्ध था। किस लिए नहीं था? बोले खेल के द्वारा समय बिताने के लिए, उसी के लिए नहीं था ना। तो जब किमर्थम शब्द कह रहा है कि के लिए का अर्थ आना चाहिए, तो के लिए का अर्थ कहाँ आ रहा है बताइए। तो यहाँ पे से देखिए, तेन सह उसके द्वारा केल भी कालम छेप्तुम, तो जो तुमुन प्रत्यय है ये भी तुमुन प्रत्यय भी के लिए का अर्थ बताता है। तो जैसे वहां पर किमर्थम उनने शब्द लिख दिया, तो ये के छेप्तुम शब्द ने कह दिया कि हाँ यहाँ पर हमारा उत्तर छुपा हुआ है। लेकिन अब हमें चिंता की बात नहीं है क्योंकि हमें एक पद तो ढूंढना नहीं है, पूरा उत्तर पूरा हमें वाक्य लिखना है। तो हम क्या लिख देंगे, तेन की जगह लिख देंगे बालकेन, जैसा कि हमारा प्रश्न में लिखा हुआ है, बालकेन सह केल भी कालम क्षिप्तुम यशेषु ना उपलभ्यमान आसीत, कोई भी मित्रों में उपलब्ध नहीं था। तो इस तरह से उत्तर हमारा बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हमें ज्यादा टेंशन ले, नहीं लेनी है क्योंकि यहाँ पे तो वाक्य लिखना है, लेकिन अर्थ समझ लेना है कि भाई कहाँ से, नहीं तो कई बार क्या होता है बच्चे कहते हैं अच्छा यहाँ से लेके यहाँ तक का लग रहा है तो इतना ही वाक्य लिख दीजिए, जबकि ये नहीं देखा कि उसका आगे वाला शब्द उसका उत्तर हो या उसके पीछे वाला शब्द उसका उत्तर हो। तो इसलिए थोड़ा सा अर्थ समझ के ही लिखना है, ठीक है ना। अब आके कहते हैं बालस्य मित्राणि के भवंती, बालक के मित्र कौन होंगे? कहते लिखा हुआ है, कह रहे हैं बालस्य मित्राणि, बालक के मित्र के भविष्यंती कौन होंगे? वो कह रहा था ना कि अब ये ही मेरे मित्र होंगे, तो उन्होंने कहा कौन होंगे। अब हम इससे पहचानेंगे कि भाई हमारा जो उत्तरवाची शब्द है वो कैसा बीच में मिलेगा। के ने बताया कि हमें किम के प्रथमा विभक्ति अगर बहुवचन में देखें तो हमारा किम का जो पुल्लिंग वाला रूप होता है वो क्या बनता है, कह कऊ के, प्रथमा विभक्ति बहुवचन। अर्थात हमें जो उत्तर मिलेगा वो प्रथमा विभक्ति बहुवचन वाला मिल जाना चाहिए। कैसे में मित्राणि भविष्यन्ति, मित्र होंगे, ऐसा हमें वाक्य मिलना चाहिए। तो हमें कहाँ मिला था, अंत में लिखा था, उसने क्या कहा था कि अच्छा मित्राणि और वयस्य, वयस्य का अर्थ भी मित्र होता है। यहाँ पे मित्र शब्द नहीं आया है लेकिन वयस्य आया है, तो वयस्य क्या है, उसका समानार्थक, हमें हर शब्द का अर्थ पता होना चाहिए।
तो मित्राणी, मित्र कैसा होता है? नपुंसक लिंग होता है, इसलिए उसको बहुवचन में क्या बनाया गया? मित्रम मित्रे मित्राणी। और यहाँ पर वयस्य जो शब्द है वो अकारांत शब्द पुल्लिंग वाला है, तो इसलिए उसका रूप कैसे बना? वयस्य, वयस्यौ और वयस्याह। तो यहाँ पे लिखा है वयस्याह। तो अब ये तो हमें समझ में आ गया कि मित्र वाली बात यहाँ हो गई कि मित्र होंगे, कौन होंगे? तो क्या लिखा है? एते निष्कुट, कहते हैं एते निष्कुटवासिनः प्राणिनः एव मम वयस्याः सन्तु इति। सो ये हमारा वाक्य हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि अब आप ढूंढोगे कि यहाँ पे जो हमारा प्रश्न है वो तो कह रहा है कि मित्र वाला, और मित्र शब्द तो कहीं लिखा नहीं है, मित्र नहीं लिखा है तो उसका पर्याय वयस्य तो लिखा हुआ है, लिखा है ना, तो ये हमें पता होना चाहिए। जब अर्थ पता होगा तभी तो ढूंढ पाओगे। तो आप कहेंगे निष्कुट, निष्कुटवासिनः एव प्राणिनः सर्वे बालस्य वयस्या भविष्यन्ति। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो आप सीधे वाक्य उठा के भी लिख दीजिए, तब भी आपका बन जाएगा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, अगले अपने पैराग्राफ को पढ़ेंगे, इसको देखेंगे कि इसमें फिर उसके बाद क्या होता है। अथ सह, इसके बाद वह पुष्पोद्यानम, पुष्प के उद्यानम, पुष्पोद्यानम पुष्प का उद्यान जो है, पुष्प के उद्यान में किसको? व्रजंतम मधुकरम, व्रजंतम यानी घूमते हुए मधुकर को। व्रजंत शब्द भी मधुकर का क्या बना था? विशेषण बनना था। किस प्रकार के भौरे को? मधुकर किसको कहा जाता है? मधु को इकट्ठा करने वाला, मधुकर भौरे को। दृष्टवा तम यानी देखकर, दृश्य यानी देखना, त्वा प्रत्यय लगा है, करया करके का अर्थ निकल रहा है। अथ सह यानी इसके बाद वह पुष्पोद्यानम, पुष्पोद्यान में व्रजंतम मधुकरम, पुष्पोद्यान में घूमते हुए भौरे को देख करके उसको, तम यानी उसको, उसको क्रीडितुम खेल, खेलने के लिए, क्रीड धातु यानी खेलने, तुम यानी के लिए का अर्थ निकला, खेलने के लिए द्वे त्रिवार, कितनी? दो और तीन बार, द्वे त्रिवारम, दो तीन बार आह्वायत, बुलाया, बुलाता है, है ना। किसको बुलाया? उसके बाद उसने पुष्पोद्यान में घूमते हुए भौरे को देखकर उसको खेलने के लिए दो तीन बार बुलाया। तथापि फिर भी सह मधुकरः, वह मधुकर, वह कौन था? भौरा। अस्य बालस्य, इस बालक के आह्वानम, आह्वान को, बुलाने को, निमंत्रण को तिरस्कृतवान, तिरस्कृत कर देता है, ठुकरा देता है, ठुकरा देता है, सुनता ही नहीं है। ततो तब भूयः भूयो भूयः, अब हमने इसको भूयः क्यों कहा था? क्योंकि ये जो ओ की मात्रा है हमें पता है उत्व संधि से आई है, क्योंकि विसर्ग के बाद कौन सा तीन चार पांच, यानी ये कौन सा अक्षर था? प फ ब ब भ म, चौथा अक्षर था ना, इसीलिए यहाँ पे ये जो विसर्ग था क्या बन गया था? ओ की मात्रा में परिवर्तित हो गया। अर्थ क्या निकल रहा है? भूयः भूयः यानी बार बार, कह रहे हैं तब बार बार हठम आचरति, हठ जैसा आचरण करता हुआ बाले बालक पर सह मधुकर, वह मधुकर अगायत गाता हुआ कहता है। उसने गाया, कहा उसने, वयम ही मैं तो मधु संग्रह व्यग्राह इति, वयम ती मैं तो मधु के संग्रह में व्यग्र यानी व्यस्त हूँ। उसने गाते हुए बोला, क्योंकि मधुकर कौन होता है, भोरा होता है, गुंजार करता है ना, गुनगुनाता है, गुंजार करता है, तो यहाँ पे इसीलिए मधुकर के लिए अगायत शब्द प्रयोग हुआ, यानी गाता हुआ कहता है अगायत। वयम ही मैं तो क्या कर रहा हूँ, मधु संग्रह व्यग्राह, मधु के संग्रह यानी शहद को इकट्ठा करने में व्यग्राह इति व्यग्र हूँ, व्यस्त हूँ, मैं तो शहद को इकट्ठा कर रहा हूँ। अब ऐसा किसने कह दिया, भौरे ने कह दिया। तदा सह तब वह बालक, तदा सह बालक तब वह बालक क्या, क्या कहता है, अलम भाषणेन अनेन, बंद करो, अलम भाषणेन बंद करो ऐसा बोलना, अनेन भाषणेन ऐसा बोलना बंद करो, मिथ्या गर्वितेन कीटेन, मिथ्या यानी झूठे घमंड में रहने वाले कीड़े, झूठे घमंड में रह रहे, अरे मैं ऐसा काम कर रहा हूँ, बड़ा काम कर रहे हो, तो क्या अलम भाषणेन मत करो, मत बोलो, कैसा, मिथ्या गर्वितेन, मिथ्या मिथ्या गर्व के साथ में, यानी मिथ्या यानी झूठा, गर्व यानी घमंड, झूठे घमंड के साथ में ऐसा भाषण बंद करो, कीटेन मिथ्या गर्वितेन कीटेन अलम भाषणेन, ये बिल्कुल ऐसा चुप रहो, शांत रहो, मिथ्या गर्वित यानी झूठे घमंड में रहने वाले कीट तुम शांत रहो, ऐसा उसने कह दिया। इति विचिन्त्य, अब ऐसा सोचकर, अन्यत्र ऐसा सोच करके अलम भाषण मत, शांत रहो, चुप रहो, है ना, कह दिया मत बोलो, ऐसा झूठे घमंड में रहने वाले कीड़े मत बोलो। ऐसा ऐस इति विचिन्त्य ऐसा सोच करके अन्यत्र दूसरी ओर दत्त दृष्टि, दूसरी ओर अपनी दृष्टि को देता हुआ, देखता हुआ, चंचुआ वो देखता है कि चोंच के द्वारा, चंचुआ तृणशलाका, तृण यानी होते हैं तिनके, घास फूस के तृण शलाका आदिकम, छोटे छोटे से तिनके और घास फूस के टुकड़े आदि को आद दानम लेकर के एकम चटकम, एक चिड़िया को अपश्यत उसने देखा। ऐसा सोच करके अरे झूठे घमंड में रहने वाले कीड़े शांत रहो, चुप रहो। अब ऐसा करके, ऐसा सोच करके अन्यत्र दूसरी जगह दत्त दृष्टि, अपनी दृष्टि को देखता हुआ देखता है कि एक चंचुआ चोंच में, चोंच में क्या छुपा करके, चोंच में तृणशलाका घास फूस के टुकड़े आदि कम आदि को लेकर के आद दानम लेकर के एकम चटकम अपश्यत, एक चिड़िया को देखा।
अवदत और कहता है, देखा और कहा, अई चटकपोत, अरे चिड़िया, मानुष्यस्य मम, मैं मुझ मनुष्य की मित्रम भविष्यसि, मुझ मनुष्य की मित्र हो जाओगी क्या? मेरी मुझ मम यानी मेरी, मनुष्य से मैं मेरी मेरी मित्र बनोगी क्या? मनुष्य से यानी मनुष्य की मेरी। अब बार बार देखिए हम का की की का अर्थ जोड़ें तो क्या सार्थक लग रहा है? नहीं लग रहा है ना, क्योंकि यहाँ पे ये जो शब्द है मम, मम की विशेषता बना बता रही है कौन? मनुष्य से, कि मुझ मनुष्य की, मम विशेषण शब्द बना है मनुष्य की। कौन से मनुष्य की? बोले मैं मैं मनुष्य हूँ, मम मनुष्य से मैं मेरे मनुष्य की मेरी मित्र बनोगी क्या मुझ मनुष्य की? तो वो कहते ए ही क्रीड़ा, मेरी मित्र बन जाओ, चलो खेलें। ए ही क्रीड़ा, चलो खेलते हैं। एतत् शुष्कम, ये जो शुष्क क्या तृणम त्यज, ये सूखे हुए, शुष्क यानी सूखे हुए तिनकों को त्यज छोड़ करके स्वाधीनी स्वादूनी यानी स्वाद से युक्त भक्ष्य कवलानी, खाने युक्त भोजन को ते दास्यामी, मैं तुम्हें दूंगा, मैं तुम्हें दूंगा। एतत् शुष्कम तृणम त्यज, ये सूखे हुए घास के तिनके को छोड़ छोड़ दो, त्यज यानी छोड़ो, और स्वादुन स्वादूनी भक्ष्य कवलानी, स्वाद युक्त मैं भोजन ते दास्यामी तुम्हें मैं दूंगा इति, ऐसा उसने कहा। स तु वह तो, अब कौन कहने लगी? अब चिड़िया ने कहा, सह तु वह तु मया वटद्रुमस्य शाखायाम नीडम कार्यम, वह तो मेरे द्वारा वटद्रुमस्य, वटद्रुम के यानी बरगद के पेड़ के शाखा में नीडम कार्यम, घोंसला बनाने का कार्य है। इत्युक्त्वा स्वकार्यम व्यग्रो अवत, ऐसा कहकर वह अपने कार्य में लग जाती है। वो कहती है अरे, उसने कहा ये सूखे तिनके को छोड़ो, मैं तो तुम्हें, उसने सोचा ये खाने पीने के लिए घास फूस ले जा रही है, तो उसने कहा एतत् शुष्कम तृणम त्यज्य, ये सूखे हुए तिनके को छोड़ो, स्वादुनी मैं तुमको क्या दूंगा, भक्ष्य कवलानी, स्वादुनी भक्ष्य कवलानी, मैं तुम्हें स्वादिष्ट भोजन दूंगा, ते दास्यामी तुमको मैं दे दूंगा इति। तो वो चिड़िया क्या कहती है, क्योंकि ये कहा अभवत लग जाती है, इत्युक्ता स्वकर्म व्यग्रो अवत, ऐसा कहकर भी कि वो अपने काम में लग जाती है। तो वो क्या कहती है, स तु वह तो यानी वह तो मया मेरा वटद्रुमस्य, कहते हैं वट के बरगद में शाखा, वट के बरगद की, वट का अर्थ क्या हुआ बरगद, द्रुम क्या हुआ शाखा, वह तो बरगद की शाखा की, बरगद जो पेड़ है उसकी शाखा में नीड़ कार्यम, घोंसला बनाने का कार्य है, ये तो मेरा कार्य है। इति उक्ता, इति उक्त्वा ऐसा कहते हुए स्वकर्म व्यग्रो अवत, अपने कर्म में व्यग्र हो गई, अपने कर्म में लग गई। उसने कहा ये तो मेरा काम है, और ऐसा कहते हुए वो काम करने लगी।
तो अब इसके बाद क्या होता है भाई, भौरे से पूछा तो भौरे ने मना कर दिया, चिड़िया से पूछा तो चिड़िया अपने काम में लग गई। अब इसके बाद क्या होता है तो अब हम समझेंगे, लेकिन इसके पहले देख लेते हैं एक पद वाले प्रश्न कैसे बनाए जाएंगे, उसका उत्तर हम कैसे छांटेंगे। लिखा है बालः कुत्र भ्रमंतम एकम मधुकरम अपश्यत। बालक कहाँ पर, बालक कहाँ पर घूमते हुए एक मधुकर को देखता है। कहाँ देखा था उसने? पुष्पोद्यानम व्रजंतम मधुकरम दृष्ट्वा। कहाँ देखा उसने? पुष्पोद्यान में। तो यहाँ पर हमारा उत्तर क्या बन जाएगा? पुष्पोद्यानम। अब देखिए कुत्र शब्द, कुत्र शब्द जहाँ पर आता है वैसे वहां पर हमें सप्तमी विभक्ति का ही उत्तर मिलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कुत्र जो कहता है, कुत्र जो होता है वो किसी ना किसी पूछता है। कुत्र का अर्थ क्या होता है? कहाँ। कुत्र जो शब्द होता है Sanskrit में, इसका अर्थ क्या होता है? कहाँ। और कहाँ पूछा है मतलब कोई ना कोई स्थान आ रहा होगा। स्थान क्या बनता है? अधिकरण बनता है, और अधिकरण सप्तमी आती है। यानी जो कुत्र के स्थान पे वैसे हमें जब भी अर्थ ढूंढना हो, उत्तर ढूंढना हो तो सप्तमी विभक्ति वाला ढूंढना, लेकिन यहाँ पर यहाँ हमारी जो गद्यांश है उसमें सप्तमी विभक्ति नहीं लगी, उसमें क्या लगी है? द्वितीया ही लगी है। अथ सह पुष्पोद्यानम व्रजंतम मधुकरम, पुष्पोद्यान में, पुष्पोद्यान में घूमता हुआ भौरा देखकर। तो यहाँ पे पुष्पोद्यान शब्द में नहीं आई है सप्तमी विभक्ति, तो हम पुष्पोद्यानम जैसा उसमें लिखा है वैसा ही हम उत्तर अपना लिख देंगे। ठीक है, आगे लिखा है चटकपोत कस्मिन कार्य व्यग्रह आसीत। चटकपोत जो थी, चिड़िया जो थी, कि किस कार्य में, किस कार्य में लगी हुई थी? तो बताइए उसने क्या कहा था, मैं किस कार्य में लगी हुई हूँ? वटद्रुम के शाखा में नीडम कार्यम, नीड के कार्य में, घोंसला बनाने के कार्य में। किस कार्य में लगी हुई थी? नीड कार्य में। तो यहाँ पे आ जाएगा कस्मिन की जगह पे आप नीड लिख के साथ में कार्य लिख दीजिए। अच्छा, अगर अलग लिखा आपने, नीड को अलग लिखा, तो आपको नीड शब्द में एक ही मात्रा लगानी पड़ेगी, सप्तमी विभक्ति, क्योंकि कस्मिन जो शब्द है वो सप्तमी विभक्ति लेकर बैठा हुआ है कि कस किस कार्य में लगी हुई थी, तो कहेंगे नीडे कार्य। ठीक है, किसके कार्य में? घोंसला बनाने के काम में। तो अगर अलग अलग लिख रहे हैं तो आप लिखेंगे नीडे कार्य, और साथ में लिख रहे हैं तब फिर क्या होता है, समास बन जाता है, ये सामासिक पद बन जाता है। तो क्या होता है, दोनों की समान एक ही विभक्ति में काम चल जाता है, तो हम साथ में लिख सकते हैं कि चटक पोत है कस्मिन कार्य व्यग्रह अस्ति, किस कार्य में व्यग्र थी? नीड कार्य में। ठीक है, आगे देखते हैं बालः सर्वप्रथम किम अपश्यत। बालक सबसे पहले किसको देखता है, किसके, किसको देखा उसने? मधुकर को देखा। यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा किसको देखा। अब उत्तर कैसे पहचाने के उत्तर यही है, तो यहाँ देखिए ये लिखा है किम अपश्यत, बालः सर्वप्रथम किम अपश्यत। तो किम शब्द में क्या लिखा हुआ है, प्रथमा विभक्ति में भी किम बनता है, द्वितीय विभक्ति में भी हमारा किम बनता है। किम के शब्द रूपों में देखो तो एक वचन में किम के कानी, किम के कानी, तो दोनों ही किम जो शब्द हैं वो प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में समान बनते हैं, ठीक है ना। तो अब हमें ढूंढना है कि प्रथमा और द्वितीय युक्त ऐसा कौन सा शब्द है जो हमें इसका अर्थ बता देगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि किम शब्द में भी प्रथमा विभक्ति है, तो उसने किसको देखा था, मधुकर को देखा था, तो मधुकरम शब्द भी हमारा कैसा लगा हुआ है, प्रथमा या द्वितीय दोनों में ही अगर लगाएंगे तो दोनों का ही हमारा रूप मधुकरम बन जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या बना, इस तरह से उत्तर बन गया, ठीक है। नपुंसकलिंगवाची शब्द था तो मधुकरम बन गया। आगे देख लेते हैं पूर्ण वाक्य में उत्तर। बालकः चटकपोतम किम दातुम इच्छति, बालक चटकपोत को क्या देने की इच्छा करता है, क्या देता है, क्या कहता है कि क्या छोड़ दो मैं तुम्हें दूंगा, तो वो कह देते हैं बालकः चटकपोत स्वादुनी भक्ष्य कवलानी दातुम इच्छानी। क्या देने की इच्छा कर रहा था, हमने यहाँ पे पढ़ा था, उसने क्या कहा था कि ये एतत् यानी ये शुष्कम तृणम त्यज, इन सूखे हुए तिनकों को छोड़ दो, स्वादुनी भक्ष्य कवलानी ते दास्यामि, स्वादुनी भक्ष्य का स्वादिष्ट भोजन मैं तुमको दूंगा। तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा उत्तर, हम इस प्रकार से लिख देंगे। या तो देखिए आप पूरा वाक्य उठा के लिख दीजिए तब भी सही हो जाएगा, और नहीं आप ये भी लिख देंगे कि जैसे किम के स्थान पे लिख देंगे स्वादुनी भक्ष्य कबलानी, बाकी के सारे शब्द यहाँ से मिल जाएंगे, आपका उत्तर बन जाएगा कि बालकः चटकपोतम स्वादुनी भक्ष्य कबलानी दातुम इच्छति, ऐसे भी आपका उत्तर बन जाएगा, ठीक है। आगे लिखा है चटकपोत बालम किम अकथयत, चिड़िया ने बालक को क्या कहा, क्या बोला था उसने। तो आप जब कभी भी आपका जो पूर्ण वाक्य वाला उत्तर हो और ऐसा हो कि अकथयत कथम यानी क्या कहा का अर्थ निकले, तो आप ऐसे में उत्तर कैसे बनाओगे। आप उत्तर ऐसे बनाना कि चटकपोत यानी कोई भी हो, उसमें जो किम शब्द लगा हुआ है उसको हटा दीजिए और लिखिए चटकपोत बालम अकथयत, यानी चिड़िया ने बालक को कहा। अब क्या कहा तो डैश लगाइए और उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा में जो पूरा वाक्य वहां पे लिखा हुआ हो गद्यांश या पद्यांश में उसको उठा के लिख दीजिए, आपका उत्तर सही बन जाएगा कि स तु मया वटद्रुमस्य शाखायां नीडम कार्यम इत्युक्त्वा स्वकर्म व्यग्रो अभवत्, कि वह तो मेरा कार्य है, वह तो मेरा बरगद में घोंसला बनाने का कार्य है, ऐसा कह करके वो अपने काम में लग गई। तो ये चिड़िया ने बालक से कहा था। तो ये आप पूरा वाक्य इस प्रकार से लिखोगे उत्तर सही बन जाएगा आपका, ठीक है। चलिए तो अब इसी के साथ में अब देखते हैं आगे क्या हुआ।
तदा खिन्नो बालकः, तब वो खिन्न यानी दुखी हो जाता है, क्योंकि भाई उसको कौन मधुकर भी मना कर देता है, चटका भी मना कर देती है, मतलब चिड़िया और भौरे दोनों मना कर देते हैं। तदा तब खिन्नो बालकः, तब वो खिन्न होता हुआ, दुखी होता हुआ बालक क्या सोचता है, एते पक्षिणो मनुष्येषु नोपगच्छन्ति, कि ये जो पक्षी हैं मनुष्यों के पास, मनुष्य मनुष्येषु उप के पास में न। अब इसको हम थोड़ा सा तोड़ेंगे ना तो आपको अर्थ बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा। नोपगच्छन्ति जो लिखा हुआ है वो किससे बन, मिलकर बना है, न उपगच्छन्ति, यानी क्या लिखा है, न उपगच्छन्ति, कौन, मानुषेषु, मनुष्यों के पास में। मनुष्य, वैसे देखिए यहाँ पे जो मनुष्य शब्द है इसमें सप्तमी विभक्ति लगी है, मैं पर का अर्थ लगा है, लेकिन ये जो उप उपसर्ग लगा हुआ है ना, उप उपसर्ग के हमने आपको कारक उपपद उपपद विभक्तियां पढ़ाई हुई हैं, उसमें आपको बताया कि उप उपसर्ग के साथ में क्या होता है, यहाँ पे काकी के का अर्थ आते हुए भी वहां पर सप्तमी विभक्ति लगा दी जाती है। तो यहाँ लिखा है तदा तब खिन्न बालक, तब वो दुखी मन से होकर वो बालक एते पक्षिणा ऐसा सोचता है, क्या सोचता है कि ये पक्षी मनुष्यों के पास, मनुष्यों के उपगच्छन्ति के पास में, उपकार होता है पास में, नहीं जाते हैं। उपकार हुआ पास में, गच्छन्ति हुआ जाते हैं और ना का अर्थ हुआ नहीं। ये पक्षी मनुष्यों के पास में नहीं जाते हैं, ये पक्षी मनुष्यों के पास नहीं जाते हैं। तो अब मैं क्या करूं, तब अन्वेष्यामि, तब ढूंढता, तब ढूंढता हूं, अन्वेष्यामि यानी अन्वेषण करना यानी ढूंढना, तब ढूंढता हूं अपरम यानी दूसरे किसी को, किसी मानुष उचितम, इसको भी तोड़िए तो क्या बनाइए, मानुष, मानुष यानी क्या हुआ, मनुष्य, और उचितम, ओ को अगर तोड़े तो ये किससे अर्थ निकल के, आ और उ के मेल से ओ की मात्रा बनती है गुण संधि में, तो इसका हमारा अलग से जो शब्द बना वो हो गया उचितम। यानी तब तो फिर अन्वेष्यामि, तो फिर ढूंढता हूं अपरम किसी दूसरे मनुष्य उचितम, मनुष्य के लिए उचित विनोद, कहते हैं विनोद ये तारम, किसी मनुष्य के के लिए उचित, मैं मनुष्य हूं ना तो मेरे साथ में ये पक्षी तो आएंगे नहीं, तो उसने कहा कि मैं कुछ ढूंढता हूं किसी दूसरे मनुष्य के लिए उचित कोई जो जो उसका विनोद कर सके, ए, क्या कर सके, मेरा मनोरंजन कर सके, मनुष्य का मनोरंजन कर सके, ऐसे किसी को दूसरे को प्राणी को ढूंढता हूं। इति विचिन्त्य, ऐसा सोच करके, पलायमानम, पलायमानम यानी भागते हुए, पलायन करते हुए, कमपि स्वानम, किसी स्वान को यानी किसी कुत्ते को अवलोकयत देखता है। तब ऐसा सोच, ऐसा जैसे ही ऐसा सोचकर पलायमानम कमपि, भागते हुए किसी स्वान को वो देख लेता है, तब वो किसी कुत्ते को देखता है।
प्रीतो बालक, प्रेम से वह बालक तम उसको इत्थम संबोधयत, ऐसा संबोधित करते हुए बोलता है प्रीतः बालक। अब प्रेम पूर्वक, क्योंकि अब किस किस ने ठुकरा दिया उसका, मधुकर ने ठुकरा दिया, चिड़िया ने ठुकरा दिया, तो अब उसने सोचा है किसी ऐसे को बनाता हूँ जो मनुष्य के क्या होते हैं, मनुष्य के लिए उचित होते हों, उनके साथ में विनोदीय तारम यानी विनोद करने के लिए, मेरा आनंद, मेरा मनोरंजन करने के लिए, या मनुष्य का मनोरंजन या मनुष्य के साथ में खेलने के लिए ऐसे किसी प्राणी को ढूंढता हूँ। ऐसा सोचकर वो क्या, पलायमानम कमपि, पलायन करते हुए किसी स्वान को देखता है। अब जब देखता है अवलोकयति यानी देखा उसने, तो प्रीतो बालहत, प्रेम से वह बालक तम उसको इत्थम संबोधयति, यह संबोधित करते हुए कहता है, कहता है रे मानुषाणाम मित्र, अरे मनुष्यों के मित्र, मनुष्याणाम, मनुष्याणाम नाम लगा हुआ है, नाम नाम कहाँ आता है, षष्ठी विभक्ति में आता है, बहुवचन का अर्थ बताता है। तो काकी के का अर्थ यानी मनुष्य बहुवचन में हो गए और उनमें काकी के का अर्थ जोड़ दीजिए। अरे मनुष्यों के मित्र, किम पर्यटसी, क्यों घूम रहे हो, अस्मिन निदाघ दिवसे, इस गर्मी के, निदाघ यानी गर्मी के दिवस से, दिवस में, मैं का अर्थ निकल आया, सप्तमी विभक्ति है। किम पर्यटसी, क्यों घूम रहे हो, अस्मिन यानी इस निधा निदाघ दिवसे, इस गर्मी के दिन में क्यों घूम रहे हो। इदम, इदम प्राच्छ, इदम प्रा कहते हैं प्रच्छाय शीतलम तरुमूलम आश्रयस्व, कहते हैं इदम इस प्रच्छाय शीतलम प्रदान करने वाले, प्रच्छाय शीतलम ठंडी छाया को, शीतल यानी ठंडी, प्रच्छाय छाया को देने वाली तरुमूलम, तरु के नीचे, तरु यानी पेड़ के नीचे, आश्रय यानी आश्रय ग्रहण करो। क्या करो, आश्रय ग्रहण करो, यानी आ जाओ इसके नीचे। कहाँ गर्मी के दिन में घूम रहे हो, कहाँ गर्मी के दिन में घूम रहे हो, इस शीतल छाया को कहते हैं प्राच्छय शीतलम तरुमूलम। इस कैसे कह रहे हैं, शीतल यानी ठंडी छाया को देने वाले पेड़ के नीचे, तरु, तरु का अर्थ क्या होता है, पेड़, मूलम यानी नीचे, पेड़ के पास आ जाओ, आके क्या कर लो, आश्रय स्व यानी आश्रय को ग्रहण कर लो, इसके नीचे आ जाओ, गर्मी में मत घूमो। अहम अपि, मैं भी, क्रीड़ा सहायम, क्रीड़ा सहायम क्रीड़ा की सहायता के लिए यानी खेल की सहायता के लिए, त्वाम एव अनुरूपम, इसको जरा तोड़ेंगे तो हमें सही अर्थ निकल के आ जाएगा। कैसे, त्वामेव, यहाँ क्या लिखा है, त्वामेवानुरूपम, तो किससे मिलकर बना है ये, त्वम एव अनुरूपम, अब अर्थ क्या निकला? त्वम, तुम जैसे ही अनुरूप, तुम्हारे अनुरूप ही पश्याम इति, मैं ढूंढ रहा था, मैं तुम्हारे जैसे को ही, मैं अहम अपि शब्द किससे मिलकर बना है? अहम अपि यानी मैं भी, मैं भी क्रीड़ा सहायम, खेलने की सहायता के लिए त्वम एव अनुरूपम, अनुरूपम तुम जैसे ही को पश्याम इति देख रहा था, मैं तुम जैसे ही को देख रहा था, मैं तुम जैसे ही अनुरूप को देख रहा था। कुक्कुरः प्रत्यवदत, कुक्कुरः यानी कुत्ता, प्रत्यवदत प्रति अवदत शब्द से मिलकर बना है, प्रति यानी फिर वापस, अवदत यानी बोला। कुत्ता क्या बोला? यो माम यानी जो मुझको, पुत्र प्रीत्या पुत्र की भांति प्रेम करते हैं, पुत्र की भांति प्रीति करते हैं मुझ पर, मुझ पर यानी माम मुझको पुत्र की भांति प्रेम करते हैं, पोष्यति और मेरा पालन पोषण करते हैं, पुत्र की भांति पालन पोषण करते हैं, स्वामिनो ग्रहे तस्य उन स्वामी के घर में कहते हैं रक्षा नियोग कारणात् न। अब इसको अगर हम तोड़ के आपको बताएंगे तो अच्छा सही अर्थ आ जाएगा। रक्षा नियोग, रक्षा के काम में लगे हुए, करणात् रक्षा नियोग करणान करणात्। अब ये जो त है वो हमारे नका न जो यहाँ पे कौन सी अनुनासिक संधि हुई है तो त हमारे ना में परिवर्तित हो गया है, तो यहाँ से हम ना को अलग कर देंगे। रक्षा नियोग करणात् न मया मेरे द्वारा। अब इसको पहले अपन पूरा पढ़ेंगे तो तुरंत अर्थ समझ में आएगा। मया यानी मेरे द्वारा, भ्रष्टव्यम ईषदपि न। अब इसको अलग कीजिए, यहाँ आ रहा है भ्रष्टव्यम, भ्रष्टव्यम ईषदपि, ठीक है। अब कह रहे हैं कि उनके घर में, बोले किनके, जो मुझको पुत्र की भांति पोषण करते हैं उन स्वामी के घर में मेरे द्वारा, मया यानी मेरे द्वारा, क्षण भर भी रक्षा नियोग से भ्रष्टव्यम यानी भटकना नहीं है मुझको, मुझे बिल्कुल भी नहीं। अब व्यम लगा हुआ है ना, तबियत प्रत्यय का तब भ्रष्टव्यम, तो तबियत प्रत्यय का तव्य लगा हुआ है इसके अंदर, तो चाहिए का अर्थ आ गया इसमें। तो क्या कह रहे हैं कि उन, उनके, उन स्वामी के घर में मेरे द्वारा कहते हैं क्षण भर भी, ईषदपि बिल्कुल क्षण भर भी रक्षा नियोग के काम से भ्रष्टव्यम, भ्रष्ट नहीं होना चाहिए, भ्रष्टव्यम न, नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी मुझको भ्रष्ट नहीं होना चाहिए, यानी मैं, मुझे अपने काम को नहीं छोड़ना चाहिए, अपने काम से इधर उधर नहीं जाना चाहिए। मैं अपने स्वामी के घर में रक्षा नियोग के लिए लगा हुआ हूँ, रक्षा करने के लिए लगा हुआ हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसी श्लोक को थोड़ा सा इसका अन्वय भी देख लेंगे कि क्या कई बार क्या होता है, अन्वय आपका आ जाता है। कैसे, जैसे लिखा है यो माम पुत्र प्रीत्या पोष्यति स्वामिनो ग्रहे तस्य रक्षा नियोग करणान मया भ्रष्टव्यमीषदपि इति, ठीक है। तो इसका हमारा अन्वय का क्या बनेगा कि यह यानी जो पुत्र प्रीत्या माम, पुत्र की भांति मुझको पोष्यति पालन करते हैं, उस स्वामी के घर में रक्षा नियोग के करणात् मया रक्षा करने के करना करने से मेरे द्वारा क्षण भर भी नहीं मुझको भटकना चाहिए, ठीक है। रक्षा करने से मुझको, भाई मैं उनकी रक्षा करने के लिए लगा हुआ ना, तो उसको करने से मुझे क्षण भर भी भटकना नहीं चाहिए। तो इसका ये अन्वय बन जाएगा और अर्थ आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसा कुत्ते ने भी कह दिया उसको। अब आगे क्या होता है, तो उससे पहले प्रश्न उत्तर देखें कि इससे जुड़े हुए प्रश्न कैसे पूछे जा सकते हैं। बालः कीदृशः आसीत्, बालक कैसा हो गया था, फिर से पूछा गया। तो यहाँ पे क्या लिखा है, बालकः खिन्नो। खिन्नो शब्द में इसको जब भी आप कभी भी कोई भी जब गद्यांश पढ़ रहे हो तो देख लीजिएगा कि ओ की मात्रा को पहले विसर्ग में परिवर्तित कर लीजिएगा, क्योंकि उन्हीं में से जब प्रश्न पूछेंगे कि कीदृशः, तब आप बता सकते हैं कि खिन्न, क्योंकि बालक की विशेषता यहाँ पे खिन्न शब्द बता रहा था कि खिन्न बालक, कैसा बालक, कहते खिन्न बालक, तो खिन्न उसकी विशेषता आ गई। कीदृश हमेशा, कीदृश जहां पे भी प्रश्न में लगा होगा वो निश्चित ही उत्तर किसी विशेषण शब्द को बता रहा होगा। तो जब आप कोई भी गद्यांश पढ़ रहे हो ना, तो जो अपने विशेषणवाची शब्द बन रहे हो उनको टिक करते जाइएगा, तो तुरंत आपको उत्तर मिल जाएगा कि कैसा बालक था, बोले खिन्न बालक था। बालः क्रीड़ा सहायम कम अपश्यति, किसको देखता है बालक? क्रीड़ा सहायक, खेलने की सहायता के लिए, खेलने के लिए कम पश्यति, किसको देखता है, तो कुक्कुरम, कुकुर को देखता है। कम ने कहा, अगर आपको देखिए अर्थ समझ में आ गया तो कम में देख लीजिएगा कि कौन सी विभक्ति है, वही कुकुर में लगा दीजिएगा, आपका सही उत्तर बन जाएगा। यानी कम में लगी है द्वितीय विभक्ति एक वचन, तो कुकुर में भी द्वितीय विभक्ति एक वचन लगा दीजिए, और द्वितीय विभक्ति लगाना सबसे सरल है एक वचन वाली, माँ हलंत लगा दीजिए, उत्तर बन जाएगा आपका, ठीक है। आगे लिखा है श्वानम दृष्ट्वा बालः कीदृशः जाता, श्वान को देखकर बालक कैसा हो जाता है, देखिए बालक को वो जो स्वान को देखकर बालक कैसा हो जाता है बताइए, तो वो खुश हो जाता है। यहाँ पे भाई यहाँ पे हम पहले देखेंगे कि प्रीतो बालक, ये लिखा है ना प्रीतो बालक यानी प्रसन्न बालक, ठीक है। तो प्रीतः भी लिख सकते हैं आप कि प्रसन्न बालक उसको देखकर कहता है, तो प्रीत शब्द भी कह सकते हैं आप और प्रसन्न बालक भी कह सकता है, ठीक है। तो प्रीतः शब्द भी सही हो जाएगा या प्रसन्न भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। आगे देखते हैं, लिखा हुआ है पूर्ण वाक्य में उत्तर, कुक्कुरः पुत्र प्रीत्या केन पोषयति। कुत्ता जो है पुत्र की भांति किसके द्वारा पोषित पोषण किया जाता, किसके द्वारा उसका पालन पोषण किया जाता था? तो केन कह रहा है कि तृतीया विभक्ति युक्त आपको उत्तर मिलेगा। तो किसके द्वारा लिखा था, देखिए जरा यहाँ पे हमारे इसी में लिखा था पुत्र प्रीत्या मां, मुझको किसके द्वारा पुत्र की भांति प्रेम करके पाला जाता है, पोषयति किसके द्वारा, स्वामिनो, स्वामी के। अब यहाँ पे स्वामिनो में तो हमारी स्वामिनः ये जो है ना इसको क्या कर दीजिए, विसर्ग कर दीजिए, आपका उत्तर बन जाएगा स्वामिनः, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा इसका उत्तर। किसके द्वारा पालन पोषण किया जाता था, स्वामिना। तो या तो स्वामिनो हम नहीं लिखेंगे, या तो विसर्ग लगा दीजिए, या फिर इसमें क्या कर दीजिए, ओ की मात्रा लगा दीजिए, क्योंकि विसर्ग के बाद अगर ये जो कौन से अक्षर आ जाते हैं, यारा अलावा आ जाते हैं तो वो परिवर्तित हो जाता है, लेकिन यहाँ पे प लिखा हुआ है इसीलिए इसमें हम विसर्ग लगा देंगे तो हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, केन लगा है तो तृतीया लगानी है, इसीलिए ये हमारा स्वामीना बन गया, ठीक है। कह होता तो इस प्रकार षष्ठी लगानी होती, कस्य लगानी होती तो स्वामिनः लगा देते, ठीक है। तो भाई यहाँ पे हम विभक्ति जो देख लेंगे उसके अनुसार हमारी यहाँ विभक्ति लग जाएगी, ठीक है। आगे लिखा है प्रीतः बालक यानी प्रसन्न हुआ बालक, कुकुरः किम संबोधया मास, क्या संबोधित करता है, तो वही संबोधन वाला आ गया। अगर संबोधन के लिए कैसा प्रश्न आ जाए तो क्या कीजिए कि बीच का किम हटा दीजिए और पूरा लिख दीजिए प्रीतः बालक कुकुरः संबोधयामास, संबोधित करता हुआ कहता है, और फिर उसके बाद डैश लगाइए और फिर इसके बाद आपका उत्तर पूरा बन जाएगा जहां पे वाक्य में उसने कहा था। तो यहाँ पे देखिए कहाँ उसने बात की थी, हम ढूंढ लेते हैं। क्या प्रीतः बालः यानी प्रसन्न हुआ बालक, संबोधया तो उसको कहता है, क्या कहता है, यहाँ से यहाँ तक अब हम पूरा लिख देंगे। रे मानुषाणाम मित्र किम पर्यटसी अस्मिन् निदाघ दिवसे इदं प्रयाच्य शीतलम तरुमूलम आश्रयस्व अहमपि क्रिया क्रीड़ा सहायम त्वामेवानुरूपम पश्यम इति। मैं तो तुम जैसे को ही किसी को ढूंढ रहा था। तो ये आपका क्या बन जाएगा, उत्तर बन जाएगा, ठीक है।
चलिए फिर आगे बात देखते हैं फिर क्या हुआ। सबसे अंत में जब अब उसने कुत्ते ने भी कह दिया कि जो मेरा पालन पोषण पुत्र की भांति करते हैं उनको मैं, उनकी रक्षा से मैं भ्रष्ट नहीं हो सकता हूँ, उनकी रक्षा के क-, के करने में मैं लगा हुआ हूँ, उसके करने से मैं अलग नहीं हो सकता हूँ, ऐसा उसने कह दिया। तो सर्वै एवं सबके द्वारा, अब सर्व शब्द में तृतीया विभक्ति लगी है इसलिए के द्वारा का अर्थ हमने लगा दिया, और वो भी बहुवचन वाली है इसलिए सब भी वो कैसे हो गए, बहुवचन वाले, यानी सभी के द्वारा, सर्वै एव सबके द्वारा, एवं यानी इस प्रकार, एवं का अर्थ क्या होता है, इस प्रकार, सबके द्वारा इस प्रकार निषिद्ध, निषिद्ध यानी मना किया हुआ, सह बालः वह बालक, भग्न मनोरथ सन, भग्न मनोरथ हो गया यानी उसकी इच्छा टूट गई। मनोरथ का क्या होता है, इच्छा, भग्न यानी टूट जाना। सबके द्वारा निषिद्ध करने पर वह बालक भग्न मनोरथ सन, कैसा हो गया, बोले जिसकी इच्छाएं टूट गई हो ऐसा वो हो गया। उसकी खेलने की इच्छा थी, भौरे ने मना कर दिया, चिड़िया ने मना कर दिया, कुत्ते ने मना कर दिया, सबने मना कर दिया, तो वो कैसा हो गया, भग्न मनोरथ हो गया कि जिसकी मन की इच्छा टूट गई हो। कथम अस्मिन, अब कैसा होता होगा वो अपने आप से कहता है, कहते कथम अस्मिन, कैसे इस जगति, अस्मिन का अर्थ क्या हुआ, इस, और जगति यानी संसार में। अब हमने संसार में का अर्थ इसमें क्यों जोड़ दिया, क्योंकि जगत अगर शब्द तकारांत शब्द है ये, अगर इसकी सप्तमी विभक्ति देखी जाए तो जगत शब्द जगति सप्तमी में बनता है, और सप्तमी में बना है तो मैं और पर का अर्थ लगा हुआ है। कथम कैसे, अस्मिन जगति इस संसार में, प्रत्येकम यानी हर एक, स्व स्व कार्य अपने अपने कार्य में, फिर से एक ही मात्रा आ गई, सप्तमी विभक्ति में का अर्थ लगा दिया। कि किस प्रकार यानी कथम यानी कैसे, अस्मिन जगति इस संसार में प्रत्येक हर एक, हर एक स्व स्व कार्य, केवल व्यक्ति नहीं हर एक प्राणी अपने अपने कार्य में निमग्नो भवति, निमग्न है यानी लगा हुआ है, अपने अपने काम में लगा हुआ है। वो मन में सोचता है, खिन्न हो जाता है थोड़ा सा, सबके द्वारा मना कर दिया गया बालक हो जाता है, उसका मनोरथ टूट जाता है, तब वो सोचता है कि कैसे इस संसार में सभी अपने अपने कार्य में लगे हुए हैं, ना को अपि, नहीं कोई भी, को अपि का अर्थ कहाँ से मिल रहा है, कह और अपि शब्द से मिलकर बना हुआ है। कह यानी कोई, अपि का अर्थ हुआ भी, कोई भी, यहाँ पर भी वही उत्व संधि हुई है, विसर्ग ओ में परिवर्तित हो गया और अ बन गया अवग्रह के चिन्ह में, सो ये बन गया को अपि मिलकर, ठीक है।
कह रहा है को नहीं कोई भी माम एव यानी मुझ, माम यानी मुझ, मेरी तरह, एव का अर्थ होता है भांति, मेरी भांति, वृथा यानी बेकार में, कालक्षेपम समय को बर्बाद करने सहते, कोई भी मेरी तरह, मेरी भांति, माम यानी मेरी भांति, मेरी तरह वृथा बेकार में कालक्षेपम कोई भी समय बर्बाद नहीं कर रहा है। मेरी तरह कोई भी कालक्षेपम, कोई भी समय, काल यानी समय को क्षेपम सहते, कोई भी समय को बर्बाद नहीं कर रहा हुआ है। नम यानी नमन है। अब वो नमस्कार मन मन में उसकी ग्लानि हुई कि सब देखो सारे प्राणी सब जगत संसार में अपने काम में लगे हुए हैं, लेकिन कोई भी मेरी तरह समय को बर्बाद नहीं कर रहा है। नम यानी नमस्कार करता हूँ, एतेभ्यः इन सभी को, इन सभी को मैं नमस्कार करता हूँ, यही जिनके द्वारा, अब जबकि अब उसकी आंखें खुल गई कि देखो जब छोटे छोटे से एक भोरा भी छोटा सा प्राणी है वो भी अपने काम में लगा हुआ है, तो फिर मन में ग्लानि करता हुआ वो कहता है कि नम एतेभ्यः, नमस्कार है इन सभी को, यही जिनके द्वारा मैं, मुझ, मेरी तंद्रालुतायाम, मेरी आलस को, मेरे आलस को कुत्सा समाप्ता, कहते हैं संपादिता, क्या दिया, कुत्सा संपादिता, मेरी आलस को, मेरे तंद्रालुता मेरे जो अंदर थी उसको समाप्त कर दिया, उसको क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। आगे कहते हैं अथ स्व उचितम अहमपि करो, अथ यानी इसके बाद स्व अपने लिए उचितम अहमपि करोमि, अब मैं भी, इसके बाद मैं भी, अब पहले हम यहाँ से अर्थ निकालेंगे क्योंकि अर्थ यहाँ से पहले बनना है। इसके बाद अहम अपि मैं भी स्व उचितम अपने लिए उचित करोमि करूंगा, अब मैं भी अपने लिए उचित करता हूँ, मैं भी अपने लिए अब उचित करता हूँ। अब करूंगा हम इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि भविष्य काल की करिष्यामि होता तो करूंगा का हम अर्थ लिखते, करोमि लिखा है, वर्तमान काल की बात लिखी हुई है, तो हम यहाँ कहेंगे इसके बाद, अब इसके बाद वो क्या सोचता है, मैं भी स्व उचितम अपने लिए उचित करता हूँ, अब मैं भी अपने लिए उचित काम करता हूँ, सब लोग अपने अपने काम में सही लगेंगे। इति विचार्य, ऐसा विचार करके, त्वरितम शीघ्र ही पाठशालाम अगच्छत, ऐसा सोचकर वो शीघ्र ही अपनी पाठशाला को चला जाता है, अपने विद्यालय को चला जाता है कि अब मैं भी अपने लिए उचित ही करूंगा। इति विचार्य, ऐसा सोच करके त्वरितम तुरंत ही पाठशालाम अगच्छत, पाठशाला चला जाता है। ततः प्रभृति, उसके बाद स वह विद्या विद्या व्यसनी यानी विद्या को ग्रहण करने वाला होकर, भूत्वा होकर, सह विद्या व्यसनी, वह विद्या को प्राप्त करके, ऐसा करके, भूत्वा का अर्थ क्या हुआ? भू का अर्थ हुआ होना और त्वा का प्रत्यय हो गया कर या करके का अर्थ निकल आया, ठीक है, त्वा प्रत्यय से कि विद्या व्यसनी होकर, व्यसन का अर्थ होता है लत में लग जाना। व्यसन का अर्थ क्या हो जाता है? किसी में किसी के विद्या को, अब केवल व्यसन का अर्थ क्या होता है? आदत। एक तरह से व्यसन का अर्थ क्या होता है? आदत। और विद्या की आदत लग गई यानी विद्या को इकट्ठा करने में, पढ़ने में, पढ़ने में निरंतर लग गया। ऐसा होकर के, हो करके वह महती वैदुषीम, वो महान विद्वानता को प्रदा संपदम च अलभत, और वो महान किसको प्राप्त करता है? विदुषी को, यानी विद्वानता को और संपदा को प्राप्त करता है। महान, बहुत महान विद्वानता को और संपदा को, भाई महानता होगी तो संपदा भी आएगी, उसको प्राप्त करता है। अलभत यानी प्राप्त किया उसने, ठीक है। उसने क्या किया? जब वो विद्या वसनी व्यसनी हो गया, विद्या में उसकी लत लग गई, उसको पढ़ने की इच्छा जागृत हो गई, उसके बाद उसने महती वैदुषीम, महान विद्वानता और प्रथा संपदम चा अलभत, और महान संपदा को भी उसने प्राप्त किया, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा पाठ। अब इसके बाद इसकी जुड़ी हुई प्रश्न उत्तर कौन से आ रहे हैं? लिखा हुआ है बालः त्वरितम कुत्र अगच्छत, बालक त्वरित शीघ्र कहाँ गया? कहाँ गया था? पाठशाला में। तो हम लिख देंगे पाठशाला। देखिए यहाँ से हमें उत्तर भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि इति विचार त्वरितम अगच्छत, त्वरित गया, शीघ्र ही, त्वरित का अर्थ क्या होता है? शीघ्र, शीघ्र गया, कहाँ गया? पाठशालाम। तो हम पाठशाला वहां पर उत्तर लिख दिया, ठीक है। बालः सर्वै कीदृशः आसीत्, कहते हैं बालक सबके द्वारा किस प्रकार हो गया था? किस प्रकार हो गया था सबके द्वारा? सर्वै एव निषिद्धः बालः, निषिद्ध, फिर से देखिए कीदृश आया विशेषता, सबके द्वारा निषिद्ध किया गया बालक, तो निषिद्ध शब्द क्या हो रहा था? विशेषता बता रहा था बालक की। कीदृशः ने भी कहा कि कीदृश कह रहा है कि विशेषण ही बताना है, तो कैसा बालक? सबके द्वारा निषिद्ध बालक, तो निषिद्ध शब्द इसका सही उत्तर बन गया, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं पूर्ण वाक्य के उत्तर। लिखा है विघ्न, कहते हैं विघ्न, विघ्नितम मनोहरत, विघ्नित मनोरथ, विघ्नित यानी टूटे हुए, भग्न मनोरथ या विघ्नित यानी टूटे हुए मनोरथ का बालः किम अचिंत्यत। विघ्नित मनोरथ जो बालक था, जिसका मनोरथ टूट गया था, ऐसे बालक, ऐसा बालक क्या सोचता है? ऐसा सोचता है कि अब हम वही करेंगे, वो अचिंत्यत अकथयत जैसे हम प्रश्न के उत्तर देते हैं वैसे ही इसमें देंगे कि विघ्नित मनोरथ बालक, बालक अचिंतयत, विघ्न मनोरथ का जो बालक था वो सोचता है यत कि अस्मिन जगति प्रत्येकम स्व स्व कार्य निमग्न भवति, इस संसार में सभी अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, लिखा ना, बालः भग्न मनोरथ सन, भग्न मनोरथ होता हुआ सोचता है, कथम अस्मिन जगति प्रत्येकम स्व स्व कार्य निमग्नो भवति, तो हमारा उत्तर बन जाएगा। ठीक है, ऐसा ही तो सोचता है वो कि भाई सभी अपने अपने कामों में लगे हुए हैं और मैं अपना काम, मैं अपना समय क्षेपण यानी बर्बाद कर रहा हूँ। बालः किम लेभे, बालक को क्या प्राप्त हुआ, क्या प्राप्त हुआ? तो बालः विद्या व्यसनी भूत्वा महतीम वैदुषीम प्रथम संपदम चा लेभे, उसको प्राप्त हुई, क्या प्राप्त हुई? महान विद्वानता और अत्यधिक संपदा उसको प्राप्त हुई। ठीक है, तो इस तरह से ये हो जाता है आपका पाठ पूरा। हालांकि इसके हमने अगर शब्दार्थ में कहीं पे समस्या आए, वैसे तो हमने एक एक शब्द से इसीलिए आपको अर्थ बताया कि जहाँ पे आपको कोई परेशानी ना आए, और आपके पाठ में भी हमने करवाया हुआ है तो उनके भी एक पूरा वीडियो कंबाइन बन चुका है, तो आप उसको देख लीजिए जाके। और ये सारे वीडियोस आपके हमारे Magnet Brains वेबसाइट पे आसानी से मिल जाएंगे। आपको यूट्यूब पे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि One Shot Revision हम कहाँ ढूंढें, तो फिर 9th class का अगर हमें मूल जो हमने पाठ करवाए हैं वो पढ़ना है तो वो देखना है, तो इसके लिए ज़्यादा परेशान मत होइए। आप गूगल टैब पे जाइए, लिखिए Magnet Brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट आ जाती है। वेबसाइट पे आपको भाई यहाँ पर देखेंगे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज में English medium, N T S C, olympiad, state board, Hindi medium भी यहाँ पे शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे सारी चीज़ अरेंज मिलेंगी, जिस चीज़ को क्लिक करेंगे वो सामने आपकी आ जाएगी। जैसे आपने सीबीएसई में देखा आपने कि सीबीएसई इंग्लिश मीडियम में क्या क्या है, तो आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारा स्टडी जो भी आपको पढ़नी है सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा, सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Term 2 एग्जाम के लिए पढ़ना है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पढ़ना है, One Shot Revision पढ़ना है, एक्स्ट्रा लर्निंग में भी जाना है, जो इस पे जाना है उस पर क्लिक कीजिए। मान लीजिए One Shot Revision पे गए तो One Shot Revision का की यहाँ पे लिस्ट आ गई 9th class की। तो यहाँ पे जिस जिन जिस सब्जेक्ट्स के आपके बन चुके हैं वन शॉट वो सब आ जाएंगे। मोस्टली सब सारे सब्जेक्ट्स के आपके बन चुके हैं। यहाँ पे Sanskrit से जुड़े हुए भी One Shot Revision आपको मिल जाएंगे। अब आप जिस वीडियो पे क्लिक करेंगे सो हो जाएगा ओपन। इस तरह से आप आसानी से ढूंढिए Magnet Brains के चैनल पे जाके, और हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी शेयर कीजिए, उन्हें भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बताइए कि भाई हमारा जो चैनल है बिल्कुल आपको फ्री एजुकेशन अवेलेबल करवाता है। स्टार्टिंग में एक दो वीडियो दिखा दिए और फिर पैसे मांगने लगे, ऐसा कोई काम नहीं है। रजिस्टर भी करना हो हमारी वेबसाइट पे तो उस पर भी बिल्कुल फ्री आप कर सकते हैं। आपको किस नाम से मिलेगा, Magnet Brains हिंदी डालेंगे तो हिंदी मीडियम वाले भी सारी चीज़ें आपको मिलने लगेंगी। ठीक है, तो इस तरह से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं Next Video में, हम अगले पार्ट को अपना ऐसा ही One Shot Revision करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।